तो पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि ऊंची ने अपने एक बहुत ही पावरफुल अटैक का यूज करके उस बच्चे पर अटैक कर दिया था, जहां पर हमें उस बच्चे को दिखाया जाता है जो कि उसके अटैक को नहीं रोक पाता और वो काफी ज्यादा दूर जाकर गिरता है। वहीं हमें उसके स्वॉर्ड को दिखाया जाता है जिसके टुकड़े हो चुके होते हैं, क्योंकि ऊंची की जो पावर होती है वो काफी ज्यादा होती है, जिसकी वजह से उसका स्वॉर्ड उसको नहीं झेल पाता। वहीं हमें उस बच्चे को दिखाया जाता है जो कि यह देखकर काफी ज्यादा हैरान हो चुका था। साथ ही हमें ऊंची को दिखाया जाता है जो कि धीरे धीरे करके आगे बढ़ रहा था और इसके बाद वो अपने स्वॉर्ड को उसके सामने रख देता है और इसके बाद वो उससे पूछता है कि क्या तुम हार मानते हो, जहां पर हमें उस बच्चे को दिखाया जाता है जो कि अपने आप को इतनी आसानी से हारता हुआ देखकर काफी ज्यादा हैरान हो चुका था और उसको अपने आंखों पर यकीन नहीं हो रहा था। और इसके बाद वह खड़ा हो जाता है और वो अभी के टाइम में काफी ज्यादा गुस्से में था और इसके बाद वो उससे कहता है कि आखिर तुम इतनी आसानी से मुझे कैसे हरा सकते हो। जहाँ पर हमें इंच को दिखाया जाता है जो कि उससे कहता है कि तुम्हें हार मान जाना चाहिए। जहां पर हमें उस बच्चे को दिखाया जाता है जो कि असल में गुस्सा नहीं था बल्कि वह काफी ज्यादा एक्साइटेड था और इसके बाद वह इंची के पास में आ जाता है और इसके बाद वह उसकी तारीफें करना स्टार्ट कर देता है और इसके बाद वह उससे कहता है कि सच में तुम काफी ज्यादा औसम हो और इसके बाद वह उससे कहता है कि तुम प्रिंसेस के काबिल हो। जहां पर हमें प्रिंसेस को दिखाया जाता है जो कि उसके बातों को सुनकर वहां पर शर्माना स्टार्ट कर देती है। साथ ही हमें उस बच्चे को दिखाया जाता है जो कि उंची के पास में आ जाता है और इसके बाद वो उसको अपना बॉस कहना स्टार्ट कर देता है और इसके बाद वो उससे कहता है कि मैं तुम्हारा डिसाइबल बनना चाहता हूँ, क्योंकि उंची उससे एक लेवल कम था पर फिर भी उसने उसको हरा दिया था और इसीलिए वो इंची का स्टूडेंट बनना चाहता था। और इसके बाद वो इंची से कहता है कि प्लीज तुम मुझे टीच करो ताकि मैं भी अपने से ज्यादा पावरफुल बंदों को हरा सकूं। जहां पर हमें इंची को दिखाया जाता है जो कि उसके बातों को सुनकर काफी ज्यादा हैरान हो चुका था और इसके बाद वो वहां पर हंसना स्टार्ट कर देता है। अगले सीन में हमें उसके बड़े भाई को दिखाया जाता है जो कि प्रिंसेस के पास में आ जाता है और इसके बाद वो प्रिंसेस से कहता है कि मैं और मेरा भाई काफी ज्यादा दूर से आ रहे हैं ताकि मैं आपको रैंकिंग कंपटीशन का लेटर दे सकूं। और इसके बाद वो उस लेटर को उसको दे देता है जहां पर हमें प्रिंसेस को दिखाया जाता है जो कि उसको शुक्रिया करती है। अगले सीन में हमें उस बच्चे को दिखाया जाता है जो कि अभी भी इंची को परेशान कर रहा था और वो उसको आइडिया देने को बोल रहा था ताकि वो भी पावरफुल हो सके। पर हमें उसके भाई को दिखाया जाता है जो कि काफी ज्यादा जल्दी में था और वो काफी तेजी के साथ में आगे बढ़ता है और इसके बाद वो अपने भाई को पकड़ लेता है और काफी तेजी के साथ में वहां से भागना स्टार्ट कर देता है। जहां पर हमें उसके भाई को दिखाया जाता है जो कि उससे कहता है कि भाई एक मिनट के लिए रुक जाओ, मैंने अभी भी अपने बॉस से कोई भी आइडिया नहीं लिया है। पर हमें उसके भाई को दिखाया जाता है जो कि नहीं रुकता और वो काफी तेजी के साथ में वहां से भाग जाता है। वहीं हमें प्रिंसेस को दिखाया जाता है जो कि आगे बढ़ने लगती है और इसके बाद वो उससे कहती है कि सच में यह दोनों भाई काफी ज्यादा अजीब है। तभी हमें को दिखाया जाता है जिसको वहाँ पर ब्लड की उल्टी होने लगती है, जो देखकर जोड़ू काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाती है। और इसके बाद वो उसके पास में आती है और इसके बाद वो उससे उसके कंडीशन के बारे में पूछती है, जहाँ पर हमें इंच को दिखाया जाता है जो कि उससे कहता है कि ये जो बच्चा था वो काफ़ी ज़्यादा पावरफुल था, भले ही मैंने इसको हरा दिया पर इसने जो मुझ पर अटैक किया था उसकी वजह से मुझे इंटरनल इंजरी हो चुकी है, जो सुनकर जोड़ू काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाती है। जहाँ पर हमें इंच को दिखाया जाता है जो कि उसको परेशान होने से मना करता है। अगले सीन में हमें इंच को दिखाया जाता है जो कि अपने कमरे के तरफ़ जा रहा था और इसके बाद वो कहता है कि मैंने सारे इंग्रेडिएंट को इकट्ठा कर लिया है और मुझे बहुत ही जल्दी ब्लड ड्रैगन पिल को बनाना होगा, क्योंकि अगर मैं ऐसा कर लेता हूँ तो इसकी वजह से मेरी सारी इंजरी हील हो जाएगी। और वह काफ़ी तेज़ी के साथ में अपने घर की तरफ़ बढ़ना स्टार्ट कर देता है, पर तभी उसको वहाँ पर कुछ महसूस होता है, जिसकी वजह से वह काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाता है और इसके बाद वो समझ जाता है कि उसका कोई पीछा कर रहा है। और इसके बाद वो अपने शैडो ब्रोकन टेक्निक का यूज़ करके एक गली के अंदर आ जाता है और इसके बाद वो वहाँ पर चिल्लाता है और इसके बाद वो कहता है कि तुम्हें छुपने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, तुम मेरे सामने आ सकते हो। वही हमें एक बंदे को दिखाया जाता है जो कि उसके सामने आ जाता है, जिसका नाम फैंग था। वही हमें फैंग को दिखाया जाता है जो कि वहाँ पर आते के साथ ही ऊँची से कहता है कि सच में मैंने तुम्हारे बारे में जो भी सुना था वो सारी बातें सच है, सच में तुम काफ़ी ज़्यादा टैलेंटेड हो। यूंची उसको यहाँ पर देखकर काफ़ी ज़्यादा हैरान हो चुका था और इसके बाद वो रैंकिंग पिलर के बारे में याद करने लगता है, जहाँ पर इस बंदे के नाम के बारे में भी लिखा हुआ था, जिसकी वजह से वो काफ़ी ज़्यादा हैरान हो जाता है। और इसके बाद वो कहता है कि ये जो बंदा है वो काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है और यूंची समझ जाता है कि ये जो बंदा है वो ब्रदर ये का बदला लेने के लिए मुझसे आया है, जहाँ पर हमें उस बंदे को दिखाया जाता है जो कि ऊँची के बातों को सुनकर काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाता है। और इसके बाद वो कहता है कि सच में तुम काफ़ी ज़्यादा टैलेंटेड हो और तुम्हारा दिमाग काफ़ी ज़्यादा तेज है। और इसके बाद वो उससे कहता है कि यह काफ़ी ज़्यादा अफसोस की बात है कि आज के बाद तुम कभी भी ग्रो नहीं कर पाओगे। जहाँ पर हमें इंच को दिखाया जाता है जो कि वहाँ पर अपने सोट को निकाल लेता है और इसके बाद वो उसे कहता है कि क्या तुम यहाँ पर सिर्फ़ बकवास करने वाले हो, अगर तुम्हें फाइट करना है तो जल्दी से फाइट को स्टार्ट करो। जहाँ पर हमें फैंग को दिखाया जाता है जो कि उससे कहता है कि सच में तुम काफ़ी ज़्यादा उतावले हो और वो इंच को पहला मौका देता है ताकि वो उस पर अटैक कर सके। जहाँ पर हमें इंच को दिखाया जाता है जो कि उसके मौके का फ़ायदा उठाता है और वह काफ़ी तेज़ी के साथ में उसके तरफ़ बढ़ना स्टार्ट कर देता है। पर हमें उस बंदे को दिखाया जाता है जो कि वहाँ पर अपने पावर का यूज़ करके यूंची को एक ही जगह पर बाँध देता है, जो देखकर यूंची काफ़ी ज़्यादा हैरान हो चुका था। तो अभी हमें उस बंदे को दिखाया जाता है जो कि वहाँ पर किसी फॉर्मेशन को बना देता है, जिसकी वजह से यूंची के चारों तरफ़ काफ़ी ज़्यादा आग लग जाती है और उसके अंदर से काफ़ी सारे स्नेक आ जाते हैं। जहाँ पर हमें इंच को दिखाया जाता है जो कि यह देखकर काफ़ी ज़्यादा हैरान हो चुका था। वहीं हमें फैंग को दिखाया जाता है जो कि यूंची से कहता है कि ये जो मेरा अटैक है वो काफी ज्यादा पावरफुल है और तुम चाहकर भी इसको नहीं तोड़ पाओगे और आज तुम इसी फॉर्मेशन के साथ में मरने वाले हो। जहाँ पर हमें यूंची को दिखाया जाता है जो कि उसको ज्यादा खुश होने से मना करता है और वो अपने स्वॉर्ड का यूज करके वहां पर मौजूद सारे स्नेक को मारना स्टार्ट कर देता है। पर वो सारे स्नेक असल में स्प्रिट होते हैं, जिसकी वजह से वो सभी मरने के बाद दोबारा से जिंदा हो जाते हैं और उन सभी की क्वांटिटी काफी ज्यादा बढ़ने लगती है, जो देखकर यूंची काफी ज्यादा परेशान हो रहा था। साथ ही हमें फैंग को दिखाया जाता है जो कि यूंची की हालत पर काफी ज्यादा हंस रहा था और वह कहता है कि यूंची हार मान जाओ और तुम यहीं पर मारे जाओ, नहीं तो इसकी वजह से तुम्हें काफी ज्यादा तकलीफ होने वाली है। पर हमें यूंची को दिखाया जाता है जो कि उसके बातों पर ध्यान नहीं देता और इसके बाद वह वहां पर अपने विंग्स को निकाल लेता है जो कि फायर विंग्स होते हैं और इसके बाद वो आसमान में चला आता है। जहां पर हमें फैंग को दिखाया जाता है जो कि यह देखकर काफी ज्यादा हैरान हो चुका था और उसको अपने आंखों पर यकीन नहीं हो रहा था और वह कहता है कि आखिर यह कैसे हो सकता है। जहां पर हमें इंचू को दिखाया जाता है जो कि उससे कहता है कि सच में तुम काफी ज्यादा केयरलेस हो और इसके बाद वो उससे कहता है कि आज तुम यहीं पर मरने वाले हो और इसके बाद वो अपने स्वॉर्ड का यूज करता है और वो अपने स्वॉर्ड के एक बहुत ही पावरफुल अटैक का यूज करके उस पर अटैक कर देता है। जहां पर हमें फैंग को दिखाया जाता है और वो भी अपने पावर का यूज करता है और यूंची के अटैक को रोकने की कोशिश करता है, पर यूंची की पावर काफी ज्यादा होती है जिसकी वजह से वो उसके अटैक को नहीं रोक पाता और इसकी वजह से उसकी हालत काफी ज्यादा खराब हो जाती है और उसको इस बात पर यकीन नहीं हो रहा था कि वो इतनी आसानी से उससे हार गया। साथ ही हमें यूंची को दिखाया जाता है जो कि नीचे आ जाता है और इसके बाद वो उससे कहता है कि आज तुम यहीं पर मरने वाले हो और इसके बाद वो आगे बढ़ने लगता है। पर हमें यूंची को दिखाया जाता है जो कि पहले से ही काफी ज्यादा इंजर्ड था और इतने ज्यादा पावरफुल अटैक करने की वजह से उसकी हालत भी काफी ज्यादा खराब हो जाती है, पर वो हार नहीं मानता और वो आगे की तरफ बढ़ने लगता है। जहां पर हमें उस बंदे को दिखाया जाता है जो कि यह देखकर काफी ज्यादा परेशान हो चुका था और इसके बाद वो अपने अंकल फैंग को चिल्लाना स्टार्ट कर देता है और वो उसको आकर जल्दी से उसे बचाने को बोलता है। तभी अचानक से वहां पर एक पर्सन आ जाता है और वो इंची पर अटैक कर देता है, जिसकी वजह से इंची काफी ज्यादा दूर जाकर गिरता है। अगले सीन में हमें वहां पर एक पर्सन को दिखाया जाता है जो कि काफी ज्यादा पावरफुल था और वो अर्थ प्रोफाउंड रियलम के थर्ड लेवल पर था, जहां पर हमें जैस्मिन को दिखाया जाता है जो कि यह देखकर काफी ज्यादा हैरान हो चुकी थी और इसके बाद वो इंची से कहती है कि यह बंदा काफी ज्यादा पावरफुल है तो तुम इसका सामना नहीं कर पाओगे। वहीं हमें उस बंदे को दिखाया जाता है जो कि ऊंची पर काफी ज्यादा गुस्सा था और इसके बाद वो उससे कहता है कि आखिर तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई हमारे यंग मास्टर पर अटैक करने की और इसके बाद वो उससे कहता है कि आज तुम यहीं पर मरने वाले हो। साथ ही हमें वहां पर लिटिल फेरी को दिखाया जाता है जो कि वहां पर आ चुकी थी और वो एक दरख्त के ऊपर छुपी हुई थी। अगले सीन में हमें उस बंदे को दिखाया जाता है जो कि अपने पावर को एक्टिवेट कर लेता है और वो काफी तेजी के साथ में इंची की तरफ बढ़ना स्टार्ट कर देता है, जहां पर हमें इंच को दिखाया जाता है जो कि इसकी वजह से काफी ज्यादा डर चुका था और इसके बाद वो जैस्मीन को कुछ करने को बोलता है। पर हमें जैस्मीन को दिखाया जाता है जो कि उसे कहती है कि तुम्हें टेंशन लेने की कोई भी जरूरत नहीं है। वहीं हमें उस बंदे को दिखाया जाता है जो कि ऊंची के पास में आ ही चुका था और वो इंची पर अटैक करने ही वाला था, पर तभी उसके पास में एक अटैक आता है और वो बर्फ में जम जाता है, जिसके बाद वो बर्फ टूट जाती है और इसी के साथ वो बंदा वहीं पर मारा जाता है। वहीं हमें फैंग को दिखाया जाता है जो कि अपने अंकल को इतनी आसानी से मरता हुआ देखकर काफी ज्यादा डर चुका था और उसकी पैंट गीली हो जाती है और वह काफी तेजी के साथ में वहां से भागना स्टार्ट कर देता है। पर हमें इंचू को दिखाया जाता है जो कि अपने स्वॉर्ड का यूज करके उसको वहीं पर मार देता है। अगले सीन में हमें इंचू को दिखाया जाता है जो कि कहता है कि लिटिल फेरी मैं जानता हूँ कि तुम यहीं हो, और इसके बाद वो उसको सामने आने को बोलता है, जहाँ पर हमें लिटिल फेरी को दिखाया जाता है जो कि उससे कहती है कि मेरा तुम्हारे साथ में यह कॉन्ट्रैक्ट हुआ था कि मैं तुम्हारी प्रोटेक्शन करूंगी, यह कॉन्ट्रैक्ट नहीं हुआ था कि मुझे तुम्हारे सामने आना है। जहाँ पर हमें इंचू को दिखाया जाता है जो कि उसके बातों को सुनकर काफी ज्यादा हैरान हो चुका था और इसके बाद वो कहता है कि सच में लिटिल फेरी काफी ज्यादा एरोगेंट है। अगले सीन में हमें इंचू को दिखाया जाता है जो कि एक जगह पड़ा चुका था और वो एक दरख्त के पीछे छुपा हुआ था और हमें दिखाया जाता है कि ऊंची वहां पर अपने किसी पावर का यूज करता है और इसके बाद वो अपने चेहरे को फैंग की तरह बना लेता है और वो अपने सामने वाले रेसिडेंट के अंदर चला जाता है। अगले सीन में हमें इंचू को दिखाया जाता है जो कि वहां पर आ चुका था, तो अभी हमें वहां पर एक गार्ड को दिखाया जाता है जो कि उससे पूछता है कि मास्टर फैंग आखिर आप यहाँ पर क्या कर रहे हो। जहाँ पर हमें इंचू को दिखाया जाता है जो कि उससे कहता है कि मैं यहाँ पर ब्रदर ये से मिलने के लिए आया हूँ। जहाँ पर हमें इंचू को दिखाया जाता है जो कि अंदर आ जाता है। जहाँ पर हमें ब्रदर ये को दिखाया जाता है जो कि फैंग को यहाँ पर देखकर काफी ज्यादा खुश हो चुका था और इसके बाद वो उससे पूछता है कि क्या तुमने अपना काम कर दिया है। जहाँ पर हमें ब्रदर फैंग को दिखाया जाता है जो कि उससे कहता है कि हाँ मैंने अपना काम कर दिया है। जहाँ पर हमें ब्रदर ये को दिखाया जाता है जो कि फैंग के बातों को सुनकर काफी ज्यादा खुश हो चुका था और इसके बाद वो कहता है कि मेरी कंडीशन काफी ज्यादा खराब है जिसकी वजह से मैं उस कमीने के मौत को देखने के लिए वहां पर नहीं आ पाया। तो अभी हमें इंच को दिखाया जाता है जो कि अपने पास से एक पिल को निकालता है और इसके बाद वो उसको दे देता है और इसके बाद वो उससे कहता है कि अगर तुम इसको खाते हो तो इसकी वजह से तुम्हारी इंजरी काफी जल्दी हील हो जाएगी। जहां पर हमें ब्रदर ये को दिखाया जाता है जो कि इसकी वजह से काफी ज्यादा खुश हो चुका था और वो उसको thanks बोलता है और इसके बाद वो उसको खा लेता है। पर खाते के साथ ही उसकी हालत काफी ज्यादा खराब होना स्टार्ट हो जाती है जिसकी वजह से वो काफी ज्यादा परेशान हो चुका था और इसके बाद वो फैंग को गालियां देना स्टार्ट कर देता है और इसके बाद वो उससे कहता है कि आखिर तुमने मुझे कौन सा पिल खिला दिया है। जहां पर हमें इंचू को दिखाया जाता है जो कि उससे कहता है कि क्यों, क्या तुम्हें अच्छा नहीं लग रहा है। और इसके बाद वो वहां पर अपने चेहरे को बदल लेता है। जहां पर हमें ब्रदर फैंग को दिखाया जाता है जो कि इसकी वजह से काफी ज्यादा हैरान हो चुका था और वह काफी तेजी के साथ में वहां से भागना स्टार्ट कर देता है। पर हमें इंचू को दिखाया जाता है जो कि उसको भागने नहीं देता और वो उसको पकड़ लेता है और उसके बाद वो उससे कहता है कि मैंने तुम्हारे साथ में कुछ भी नहीं किया पर फिर भी तुमने मुझे मारने की कोशिश की, तो आज तुम्हें इसका बदला चुकाना पड़ेगा। जहां पर हमें ब्रदर ये को दिखाया जाता है जो कि समझ जाता है कि आज वो इसके हाथों से नहीं बचने वाला है और इसीलिए वो यहाँ पर अपने पावर को एक्टिवेट करना स्टार्ट कर देता है। पर तभी ऊंची अपने स्वॉर्ड का यूज करके उसके हाथ को काट देता है जो देखकर वो काफी ज्यादा हैरान हो चुका था। पर यूंची यहीं पर नहीं रुकता और इसके बाद वो अपने स्वॉर्ड का यूज करके उसको मार देता है।
अगले सीन में हमें इंच को दिखाया जाता है जो कि अपने हाउस के अंदर आ चुका था और वो वहाँ पर अपना पिल बनाने के लिए रेडी हो चुका था, पर तभी उसको वहाँ पर कुछ बंदों की आवाज़ आती है जो कि कह रहे थे कि जो ब्रदर ये है और जो ब्रदर फैंग की फैमिली है वो एक साथ में फाइट कर रही है, जो कि काफ़ी ज़्यादा अजीब है। जहाँ पर हमें इंच को दिखाया जाता है जो कि कहता है कि मैंने ही तो इन दोनों के फैमिली के बीच में फूट डाली है और वो इसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा खुश हो रहा था। और इसके बाद वो सारे इंग्रेडिएंट का यूज़ करके वहाँ पर अपने ड्रैगन ब्लड पिल को बना लेता है, जिसकी पावर काफ़ी ज़्यादा होती है। तो अभी वहाँ पर लिटिल फेरी आ जाती है और इसके बाद वो उससे कहती है कि आखिर ये कौन सा पिल है, क्योंकि ये तो काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है। जहाँ पर हमें इंच को दिखाया जाता है जो कि उसको यहाँ पर देखकर काफ़ी ज़्यादा हैरान हो चुका था और इसके बाद वो कहता है कि मैं जानता था कि तुम इस पिल के पावर को महसूस करके ज़रूर यहाँ पर आ जाओगी। और इसके बाद वो बताता है कि ये जो पिल है वो ड्रैगन के ब्लड से बना हुआ है और ये काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है। वहीं हमें लिटिल फेरी को दिखाया जाता है जो कि इसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा हैरान हो चुकी थी और इसके बाद वो आगे बढ़ती है। इसके बाद वो उससे कहती है कि तुम एक डिवाइन डॉक्टर हो, साथ ही साथ तुम्हारे पास में काफ़ी ज़्यादा स्किल भी है, तो आखिर तुम किसी फैमिली को ज्वाइन क्यों नहीं कर लेते हो। जहाँ पर हमें इंच को दिखाया जाता है जो कि उससे कहता है कि मैं स्वतंत्र रहना पसंद करता हूँ और अगर मैं किसी फैमिली को ज्वाइन कर लेता हूँ तो इसकी वजह से मेरे ऊपर काफ़ी ज़्यादा प्रतिबंध लग जाएँगे और मैं ज़िंदगी भर के लिए उस फैमिली का बनकर रह जाऊँगा, जो कि मैं कभी भी नहीं करना चाहता हूँ। वहीं हमें लिटिल फेरी को दिखाया जाता है जो कि उससे कहती है कि अगर तुम्हारे टैलेंट के बारे में किसी को भी पता चला तो इसकी वजह से तुम्हें काफ़ी ज़्यादा तकलीफों का सामना करना पड़ सकता है। जहाँ पर हमें इंच को दिखाया जाता है जो कि कहता है कि आखिर इसके बारे में कौन बताएगा। जहाँ पर हमें लिटिल फेरी को दिखाया जाता है जो कि उससे कहती है कि अगर मैं इसके बारे में किसी को बता देती हूँ तो आखिर तुम क्या करोगे। जहाँ पर हमें इंच को दिखाया जाता है जो कि उससे कहता है कि मुझे तुम पर काफ़ी ज़्यादा यकीन है। जहाँ पर हमें लिटिल फेरी को दिखाया जाता है जो कि उससे कहता है कि आखिर तुम्हें मुझ पर इतना ज़्यादा यकीन क्यों है। यूंची उसे कहता है कि क्योंकि तुम काफ़ी ज़्यादा अच्छे दिल की हो और तुम काफ़ी ज़्यादा सुंदर भी हो। जहाँ पर हमें लिटिल फेरी को दिखाया जाता है जो कि उसके बातों को सुनकर काफ़ी ज़्यादा हैरान हो चुकी थी और इसके बाद वो उससे कहती है कि तुम मक्खन लगाना काफ़ी ज़्यादा अच्छी तरीके से जानते हो। अगले सीन में हमें इंच को दिखाया जाता है जो कि उससे कहता है कि मैं तुमसे एक बात को पूछना चाहता हूँ। जहाँ पर हमें लिटिल फेरी को दिखाया जाता है जो कि उससे कहती है कि हाँ तुम मुझसे पूछ सकते हो। जहाँ पर हमें इंच को दिखाया जाता है जो कि उसे जिया क्विन्यू के बारे में पूछता है, जो सुनकर वह काफ़ी ज़्यादा हैरान हो चुकी थी और इसके बाद वो उससे कहती है कि क्या तुम जिया क्विन्यू को जानते हो। जहाँ पर हमें इंच को दिखाया जाता है जो कि उसको बताता है कि हाँ मैं उसको जानता हूँ, क्योंकि हम दोनों बचपन में एक ही साथ थे और एक ही साथ बड़े हुए हैं, पर मैंने बाद में उस सिटी को छोड़ दिया और मुझे पता चला कि जो जिया क्विन्यू थी उसने शादी कर ली है और उसने किसी सेक्ट को भी ज्वाइन कर लिया है। तो इसी के बारे में मुझे जानना था। जहाँ पर हमें लिटिल फेरी को दिखाया जाता है जो कि उससे कहती है कि अगर तुम्हें जिया क्विन्यू से मिलना है तो तुम्हें रैंकिंग कॉम्पिटिशन में आना होगा, क्योंकि वहाँ पर तुम जिया क्विन्यू से मिल सकते हो। अब इस बात को सुनकर वो काफी ज्यादा हैरान हो चुका था और इसके बाद वो कहता है कि उसकी एज तो काफी ज्यादा कम है, तो आखिर तुम सभी उसको उस कॉम्पिटिशन में कैसे भेज सकते हो। जहाँ पर हमें लिटिल फेरी को दिखाया जाता है जो कि उससे कहती है कि भले ही उसकी एज काफी ज्यादा कम है पर उसकी पावर काफी ज्यादा है और मुझे लगता है कि अब की बार के जो रैंकिंग कॉम्पिटिशन होने वाले हैं उसमें उसको कोई भी नहीं हरा पाएगा। जो सुनकर यूंची काफी ज्यादा हैरान हो चुका था। अगले सीन में हमें लिटिल फेरी को दिखाया जाता है जो कि कहती है कि भले ही वो काफी ज्यादा टैलेंटेड है पर उसने एक ऐसे बंदे के साथ में शादी किया है जो कि यह कचरा है। जहाँ पर हमें इंच को दिखाया जाता है जो कि उसके बातों को सुनकर काफी ज्यादा दुखी हो जाता है। अगले सीन में हमें इंच को दिखाया जाता है जो कि जोड़ू के साथ में छत पर बैठा हुआ था और उसने अपना मुंह लटकाया हुआ था। जहाँ पर हमें जोड़ू को दिखाया जाता है जो कि इसकी वजह से काफी ज्यादा हैरान हो चुकी थी और इसके बाद वो उससे पूछती है कि आखिर तुम इतने ज्यादा परेशान क्यों हो। जहाँ पर हमें इंच को दिखाया जाता है जो कि उससे कहता है कि मुझे यहाँ से जाना है ताकि मैं अपने पावर को बढ़ा सकूं और मैं होने वाले रैंकिंग कंपटीशन में भी भाग लेना चाहता हूँ। जोड़ू उससे कहती है कि अगर तुम्हें इस कंपटीशन में भाग लेना है तो तुम्हें सारे बंदों को हराकर टॉप थ्री में आना होगा। जहाँ पर हमें इंच को दिखाया जाता है जो कि उससे कहता है कि हाँ, इसीलिए मैं यहाँ से जाना चाहता हूँ ताकि मैं अपने पावर को बढ़ा सकूं। जहाँ पर हमें जोड़ू को दिखाया जाता है जो कि उंची को यहाँ से नहीं जाने देना चाहती थी, पर हमें इंच को दिखाया जाता है जो कि उसको मना लेता है और इसके बाद वो कहता है कि मैं आधे साल में ही वापस आ जाऊंगा। जहाँ पर हमें जोड़ू को दिखाया जाता है जो कि उससे कहती है कि मैं तुम्हारा इंतजार करूंगी और इसके बाद वो उसके गले से लग जाती है और इसी के साथ में ये एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। तो चलिए मिलते हैं अगले एपिसोड में।